पड़ी है सीदी, सीदी लेओ, आंखी सम्का सीदी आप सोच होगे कि आखे ये एंग्लिश हमें क्यों बढ़ाई जाती है क्या जरूरी है हमें इस भाशा के सीखना हाँ, बच्चों हमें इंग्लिश सीखना बहुत जरूरी है क्योंकि इंग्लिश ये एक ऐसी भाशा है जो दुनिया के करीब करीब हर देश में बोली जाती है बहुत सी किताबे और अख़बार भी इंग्लिश में भी छापे जाते हैं आप किसी भी शहर में जाएंगे गर तो हाई जगह आपको इंग्लिश की इंग्लिश लिखी दिखाई लेकी यहां दकी बिस्कूट और चिप्स के टाकेट से लेकर साबून एक ऐसी चाबी है जिसे हम कई ताले खोड़ सकते हैं इसलिए बच्चों सबसे पहले ज़रूरी है कि अपने आसपास की हर चीज का नाम हम एंग्लिश में जानें आपने कि आपके दो हाथ हैं, दो पैर हैं, एक सिर है, दो आथें, दो कान और एक नाथ है यह सब हमारे शरीम क्या हैं इनहें हम एंग्लिश में बॉडी पार्ट कहते हैं अच्छा बताईए आपके किस से खाते हैं मांट से करते हैं आप चलते किस से हैं जी हाँ, आप अपने पैरो यानि फीट से चलते हैं तो क्या आप जाना नहीं चाहिए कि इस सबी बॉडी पार्ट को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं इनके अलग-अलग नाम क्या है अच्छा, नाम तुम्हें बताएए